हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बात करेंगे preparation and standardization of sulphuric acid के बारे में। जो टॉपिक है वो बी फार्म फ़र्स्ट से हम pharmaceutical एनालिसिस में आता है। इसके पहले हमने preparation and standardization of NaOH का वीडियो अपलोड किया हुआ है, अब एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम देखेंगे प्रिंसिपल एंड रिएक्शन। तो प्रिंसिपल में हम ये पूरे जो मेथड में जो करते हैं उसको समराइज करके ही लिखना होता है। तो प्रिंसिपल में हम लिखेंगे In this method, sulfuric acid is titrated with sodium carbonate using methyl orange as an indicator. तो हमको प्रिंसिपल में क्या लिखना है कि किसका Standardization हम किसके साथ कर रहे हैं और कौन सा इंडिकेटर यूज कर रहे हैं, वो आएगा हमारा प्रिंसिपल में। तो यहाँ पे हम Sulphuric acid को टाइट्रेट करेंगे सोडियम कार्बोनेट के साथ और मिथाइल ऑरेंज यहाँ पे हमारा इंडिकेटर रहेगा, ठीक है। और हमारा जो एंड पॉइंट आएगा उस पर रेड कलर आएगा, ठीक है। अब देखते हैं रिएक्शन। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि H two S O four का रिएक्शन हम सोडियम कार्बोनेट के साथ करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको प्रोसीजर स्टार्ट करूँ उससे पहले ही ऑब्जर्वेशन बता देती हूँ। तो हम ब्यूरेट में लेंगे 0.1 नॉर्मल H2SO4 जो हम अभी प्रोसीजर उसका देखेंगे। फ्लास्क में हम लेंगे सोडियम कार्बोनेट का 10 एम एल सोल्यूशन और इंडिकेटर, ठीक है। और इंडिकेटर रहेगा हमारा मिथाइल ऑरेंज और हमारा एंड पॉइंट जो आएगा वो रेड कलर आएगा, ठीक है। अब हम देखते हैं प्रोसीजर। तो पहले हम प्रोसीजर देखेंगे कि how to prepare 0.1 normal H2SO4, ठीक है। तो हमको अगर 0.1 normal H2SO4 prepare करना है तो पहले हम लेंगे 4.9 M L concentrated H2SO4 volumetric flask में। उसके बाद उसमें धीरे से धीरे धीरे करके 900 एम एल वाटर ऐड करेंगे। उसके बाद सोल्यूशन को कूल होने देंगे और उसके बाद हम उसका वॉल्यूम मेकअप करेंगे वाटर वाटर कर वाटर का यूज करके, और हमको जो वॉल्यूम हमारा जो प्रोड्यूस होगा वो थाउजेंड एम एल होगा, ठीक है। तो पहले हमको क्या करना है, एक वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क लेना है, उसमें 4.9 M L concentrated H2SO4 लेना है। उसके बाद उसमें धीरे धीरे करके हमको 900 एम एल वाटर ऐड करना है। फिर सोल्यूशन थोड़ा ठंडा हो जाए उसके बाद हमको उसका वॉल्यूम मेकअप करना है विद द वाटर, और हमको फाइनल वॉल्यूम हमारा जो रहेगा वो रहेगा थाउजेंड एम एल, ठीक है। तो ये हमारा प्रिपेयर हो चुका है 0.1 नॉर्मल H2SO4, और उसको हम ये जो बनाएँगे हम उसको ब्यूरेट में ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं कि how to prepare sodium carbonate 0.1 normal. तो उसके लिए हम 5.3 ग्राम सोडियम कार्बोनेट लेंगे और 1000 एम एल वाटर में डिजोल्व करेंगे तो हमारा 0.1 नॉर्मल सोडियम कार्बोनेट बन जाएगा। उसके बाद हम देखेंगे कि Standardization की प्रोसीजर, ठीक है। तो Standardization की प्रोसीजर में हमको क्या करना है कि हमने ऊपर जो सोडियम कार्बोनेट बना है उसमें से हम 10 एम एल सोल्यूशन लेंगे एक कॉनिकल फ्लास्क में और उसमें two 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 three drops methyl orange indicator डालेंगे। उसके बाद हम उसका टाइट्रेशन करेंगे H two S O four के साथ और यहाँ पे रेड कलर आएगा, ठीक है। तो पूरा प्रोसीजर मैं आपको यहाँ पे Standardization की फिगर में दिखाती हूँ।
तो Standardization की प्रोसीजर के लिए हम पहले क्या करेंगे, फिगर में सब कुछ हम समझते हैं, ठीक है। तो पहले हम प्रोसीजर में 0.1 नॉर्मल H2SO4 बनाते वो हम यहाँ ब्यूरेट में पहले भर देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, सोडियम कार्बोनेट का सोल्यूशन बनाएँगे और हमारा सोल्यूशन बन जाए उसके बाद हम एक फ्लास्क लेंगे। उस कॉनिकल फ्लास्क में हम पहले डालेंगे ten M L sodium carbonate solution जो हमने बनाया हुआ है और उसके बाद हमें टू या तो three drops methyl orange indicator डालेंगे। उसके बाद हम टाइट्रेशन करना स्टार्ट करेंगे और जैसे जैसे हमारा टाइट्रेशन स्टार्ट होगा तो एक पॉइंट पे ऐसा आएगा कि हमारा सोल्यूशन में रेड कलर डेवलप हो जाएगा और जैसे रेड कलर हमारा डेवलप हो जाएगा तो हमको समझ लेना है कि हमारा एंड पॉइंट है, ठीक है। तो ये जो Preparation है Standardization ऑफ 0.1 नॉर्मल जो H2SO4 है उसमें पहले हमको क्या करना है, प्रिंसिपल लिखना है। तो प्रिंसिपल में हमको पता है कि हम ब्यूरेट में क्या लेते हैं, फ्लास्क में क्या लेते हैं, उसके हिसाब से हम क्या करेंगे, क्या करेंगे हम कि प्रिंसिपल बनाएँगे, ठीक है। तो आ, हम क्या करेंगे, H2SO4 का टाइट्रेशन सोडियम कार्बोनेट के साथ करेंगे मिथाइल ऑरेंज इंडिकेटर का यूज करके। ये हमारा प्रिंसिपल हो चुका है। उसके बाद प्रोसीजर में हम क्या लिखेंगे, तो कुल मिला के हमारे जो ये टाइट्रेशन है उसमें क्या होता है कि हमको एक ब्यूरेट लेना है और एक फ्लास्क लेना है। ब्यूरेट में हमको 0.1 नॉर्मल H2SO4 को बना के उसमें भरना है और फ्लास्क में सोडियम कार्बोनेट का सोल्यूशन और मिथाइल ऑरेंज इंडिकेटर लेना है, फिर टाइट्रेशन करना है। और जैसे जैसे हम टाइट्रेशन करते जाएँगे हमारा सोल्यूशन रेड कलर का हो जाएगा, तो हमारा ये एंड पॉइंट आ जाएगा। बस इतना ही है। इसी चीज़ को आपको प्रिंसिपल में भी लिखना है। यहाँ पे आप देख सकते हो प्रिंसिपल में कि हमने लिखा है कि Sulphuric acid titrated with sodium carbonate using methyl orange indicator और रेड कलर का सोल्यूशन हमारा लास्ट में बनता है, ठीक है। यही चीज़ आपको प्रिंसिपल में लिखनी है और वही चीज़ आपको ऑब्जर्वेशन में भी लिखनी है। आप देख लो एक बार। और फिर हमको लिखना है प्रोसीजर, तो आपको सिर्फ याद रखना है प्रोसीजर, ये फिगर भी आपको एग्जाम में ड्रॉ करना है, ठीक है। और फिर प्रोसीजर लिखना है, तो आप प्रोसीजर भी आराम से देख सकते हो, बहुत ईजी है। पहले हम 0.1 नॉर्मल H2SO4 बनाएँगे, उसके बाद सोडियम कार्बोनेट बनाएँगे और जो सोडियम कार्बोनेट हम बनाएँगे उसको एक कॉनिकल फ्लास्क में टेन एम एल लेंगे, उसमें इंडिकेटर डालेंगे और टाइट्रेशन करेंगे H2SO4 के साथ, तो रेड कलर डेवलप होगा और वहाँ हमारा टाइट्रेशन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आपको कैलकुलेशन करना रहेगा, तो कैलकुलेशन के लिए आपको एक इक्वेशन चाहिए जो आपको कॉमनली पता ही है कि अगर हमको नॉर्मलिटी फाइंड करनी है तो N one V one is equal to N two V two हम लेंगे। एन वन में आएगा कि नॉर्मलिटी ऑफ सोडियम कार्बोनेट जो हमको फाइंड करना है, वी वन में आएगा volume of the sodium carbonate जो हम फ्लास्क में लेते हैं Standardization के लिए, वो टेन एम एल आएगा। एन टू में आएगा normality of H two S O four जो हमने प्रिपेयर किया है जीरो पॉइंट वन आएगा और वी टू में आएगा हमारा ब्यूरेट रीडिंग और हमको उसके हिसाब से कैलकुलेशन करना है। सिर्फ आपको एग्जाम में थियोरी पोर्शन में इतना ही लिखना है, ज़्यादा कैलकुलेशन करके आपको दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं। आपको लिखना है principle, reaction, observation, procedure and ये कैलकुलेशन का ये फॉर्मूला और फिगर ड्रॉ करना है। इसके सिवा आपको थियोरी में कुछ भी नहीं लिखना है।